दोस्तों नमस्कार, टीवी वन इंडिया के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पश्चिम बंगाल में दूसरे चरण के तहत आज तीस सीटों के लिए मतदान हो रहे हैं। हालांकि सबकी निगाहें नंदीग्राम पर टिकी हुई हैं। नंदीग्राम में ममता बनर्जी और शुभेंदु अधिकारी के बीच चुनावी मुकाबला है। इस बीच मतदाताओं में भी वोटिंग को लेकर काफी उत्साह नजर आया। ममता बनर्जी पिछले चार दिनों से नंदीग्राम में ही डेरा डाली हुई हैं। वहीं अमित शाह समेत बीजेपी के कई दिग्गज नेता भी यहां जमे हुए हैं। शुभेंदु अधिकारी ने दो हज़ार सोलह में इस सीट से जीत हासिल की थी। हालांकि इस बार वे टी एम सी की बजाय बीजेपी के टिकट से चुनावी मैदान में हैं। असम में दूसरे चरण के लिए मतदान चल रहा है। असम में दूसरे चरण के तहत उनतालीस सीटों पर वोटिंग हो रही है। इस दौरान All India United Democratic Front के अध्यक्ष बदरुद्दीन अजमल ने कहा है कि पी एम मोदी और अमित शाह ने कहा है कि वे बांग्लादेशी घुसपैठियों को वापस भेजेंगे। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि अब तक कितने बांग्लादेशियों को वापस भेजा। वहीं पी एम मोदी ने आज असम में रैली की और कांग्रेस पर हमला बोला। मोदी ने जनता को कांग्रेस के झूठ से सावधान रहने का आह्वान किया।
सालों साल तक हिंसा में झुलसने दिया, ये आप और हम कभी भी भूल नहीं सकते। कोकराझार की युवा, कोकराझार की बहनें, कोकराझार का हर नागरिक हिंसा का वो दौर भूला नहीं है। उस दौर में दिल्ली से लेकर गुवाहाटी तक कांग्रेस की सरकारें चुपचाप तमाशा देखती रही। और आज हिम्मत देखिए, कांग्रेस एक महाजुट बनाकर एक बार फिर कोकराझार सहित पूरे बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन को छलने निकले हैं।
दस अप्रैल को किसान संगठन कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे को बंद करने वाले हैं। वहीं मई में संसद तक मार्च निकालने की भी तैयारी है। आंदोलनकारी किसानों ने दस अप्रैल को चौबीस घंटे के लिए बंद करने का ऐलान किया है। किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने बताया कि संयुक्त किसान मोर्चा की मंगलवार को ही बैठक में तय हुआ है कि किसान मई में संसद तक मार्च करेंगे। चढ़ूनी ने कहा कि अगर संसद मार्च के दौरान पुलिस की कार्रवाई होती है तो प्रदर्शनकारियों को नियंत्रण करने के लिए समिति का गठन करेंगे। बता दें कि मोदी सरकार के कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली के आसपास बॉर्डर पर हजारों किसान चार महीनों से आंदोलन कर रहे हैं।
एक तरफ लॉकडाउन की आर्थिक तंगी और दूसरी तरफ महंगाई बढ़ाने वाली नई खबर सामने आई है। नए वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के पहले दिन यानी एक अप्रैल से घरेलू सामानों के रेट और भी बढ़ गए हैं। L E D T V, A C, fridge, cooler और कई अन्य इलेक्ट्रॉनिक सामान महंगे हो जाएंगे। कार और बाइक की कीमतें भी बढ़ेंगी। दूध, घी, दही, पनीर के रेट भी बढ़ जाएंगे। अलग अलग स्मार्टफोन की कीमतें पाँच सौ रुपये तक बढ़ सकती हैं। टर्म प्लान के लिए ज्यादा प्रीमियम चुकाना होगा। एविएशन सिक्योरिटी फीस बढ़ने से एक अप्रैल से घरेलू उड़ानों का किराया भी बढ़ गया है। फिल्म अभिनेता रजनीकांत को इक्यावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार से नवाजा जाएगा। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज इसका ऐलान किया। हालांकि तमिलनाडु चुनाव के बीच रजनीकांत को पुरस्कार दिए जाने पर कई सवाल भी उठ रहे हैं। फिलहाल पी एम मोदी ने भी रजनीकांत को बधाई दी है। पी एम ने ट्वीट किया कि पीढ़ियों के दौरान लोकप्रिय कुछ कामों का एक समूह, विविध भूमिकाएं और एक स्थायी व्यक्तित्व, ये रजनीकांत की पहचान है। थलाइवा को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित करने पर बधाई। naviMumbai शहर बसाने के लिए अपनी जमीनें देने वाले प्रकल्पग्रस्तों ने आज एक बार फिर सिडको और उसका महिमा मंडन करने वाले मीडिया कर्मियों के खिलाफ आंदोलन शुरू कर दिया है। इससे पहले सत्रह मार्च को भी प्रकल्पग्रस्तों ने पचानवे गांवों में काला दिवस मनाते हुए सिडको की कार्यशैली का विरोध किया था और लंबित पुनर्वसन को निपटाने की मांग की थी। ताजा आंदोलन प्रकल्पग्रस्तों को कृतघ्न बताए जाने पर है। इस पर प्रकल्पग्रस्तों का कहना है कि पचास सालों से सिडको ने उनका समुचित पुनर्वसन नहीं किया है। ऐसे में अपना हक मांगने वालों को कृतघ्न कहना अपमान है। थाने के शिवसेना सांसद ने आज naviMumbai के घनसौली और ऐरोली के बीच कई वर्षों से अटके पड़े सड़क निर्माण का दौरा किया और अधिकारियों से उसे हर हाल में पूरा करने का निर्देश दिया। दौरे के बाद पत्रकारों के साथ चर्चा में उन्होंने कहा कि कुछ तकनीकी कारणों से यह सड़क लंबित पड़ी है, जिसे जल्द पूरा करने की तैयारी है। naviMumbai में बीते चौबीस घंटे के भीतर कोरोना के साढ़े पांच सौ से अधिक नए मामले सामने आए हैं। वहीं चार लोगों के मौत होने की खबर। इस बीच तेजी से बढ़ते कोरोना मरीजों के उपचार के लिए naviMumbai महानगर पालिका ने कई नए कोविड केयर सेंटर और कोविड हॉस्पिटल फिर से चालू कर दिए हैं। बीते महीनों में तकरीबन खत्म हो चुके कोरोना संक्रमण को देखते हुए इन कोविड केयर केंद्रों को बंद कर दिया गया था। आयुक्त अभिजीत बांगर ने भरोसा दिलाया है कि naviMumbai मनपा कोरोना उपचार के लिए तैयार है। समाजवादी पार्टी के महाराष्ट्र प्रदेशाध्यक्ष अबू असीम आजमी ने आज सिडको एम डी संजीव मुखर्जी से मुलाकात की और naviMumbai के विविध मुद्दों को लेकर विस्तार से चर्चा की। अबू असीम आजमी ने यहां प्रकल्पग्रस्तों को न्याय देने और विकास को आगे बढ़ाने के साथ ही हाउसिंग योजना के लिए ऐसा सुलभ उपाय बनाने की मांग की ताकि आम और गरीब लोग भी अपना घर खरीद सकें। सपा प्रांताध्यक्ष के साथ naviMumbai के जिलाध्यक्ष अफसर इमाम समेत कई स्थानीय पदाधिकारी भी मौजूद थे।
दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं को देखते हुए प्राइवेट स्कूलों ने फीस वसूली का दबाव बढ़ा दिया है। प्रत्यक्ष पढ़ाई नहीं होने के बावजूद स्कूल कॉलेज छात्रों से जबरन पूरी फीस की वसूली कर रहे हैं। इसे लेकर naviMumbai के कई इलाकों में अभिभावकों का धरना प्रदर्शन भी चलने लगा है। हालांकि कोई सुनवाई नहीं हो रही है। स्कूल प्रबंधन इस बात की धमकी दे रहे हैं कि अगर फीस नहीं भरी गई तो उनके बच्चे बोर्ड एग्जाम में नहीं बैठ सकेंगे। अभिभावकों और बच्चों की इस परेशानी को लेकर naviMumbai पुनर्वसन सामाजिक संस्था के अध्यक्ष दशरथ भगत ने सरकार और शिक्षा मंत्री से दखल देने और छात्रों की टेंशन कम करने की मांग की है। आज के Khabar Din Bhar में बस इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन दूसरी खबरों के लिए आप देखते रहिए खबरों का नया अड्डा टीवी वन इंडिया। नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए टीवी वन इंडिया लाइव को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।